डियर स्टूडेंट, आज की क्लास में हमने जो लास्ट क्लास में न्यूमेरिकल, लास्ट क्लास में हम लोगों ने जो Torque मेथड देखा उसका एक न्यूमेरिकल कर रॉड की ही प्रॉब्लम ले लेते हैं। तो ये एक रॉड है, just a simple case, this is a rod. अभी तक अपन ने पुरानी क्लास में देखा था रॉड के केस में उसका मैकेनिक्स देख लिया था कि क्या-क्या फोर्सेस लग रहे हैं, क्या-क्या कपल लग रहे हैं। अब मैं जस्ट एक काम ये करता हूं कि इस रॉड में एक स्प्रिंग अटैच कर देता हूं, सिर्फ एक स्प्रिंग अटैच करूंगा। आगे की यूनिट्स में मैं इसमें बाकी चीजें भी ऐड करता जाऊंगा, अभी मैं इसमें सिर्फ एक स्प्रिंग अटैच कर देता हूं। इसका कुछ मास होगा, कुछ लेंथ होगी, मान रहा हूं कुछ मास होगा, कुछ लेंथ होगी, और इसका जो सीजी, इसका जो वेट है वो सीजी पे है, दैट इज एम इंटू, ठीक है। नाउ एमजी, इसका जो वेट है स्मॉल एमजी ले लिया मैंने, यहां भी फिर स्मॉल एम कर देता हूं मैं इसको, और ये इसकी स्टिफनेस हो गई के। अब मैंने क्या किया, सबसे पहले इस सिस्टम को देखा, कितना अच्छा लग रहा है ये सिस्टम इक्विलिब्रियम में, कितना अच्छा लग रहा है। तो मुझे, पर मुझे सिस्टम को थोड़ी ना देखना है, मुझे इस सिस्टम के vibration को देखना है। तो क्या करूं, इसको डिस्प्लेस कर देता हूं। तो मैंने इसको क्या किया, थीटा अमाउंट से एंगुलर डिस्प्लेसमेंट दे दिया। अच्छी बात है, जैसे ही आपने इसको थीटा अमाउंट से डिस्प्लेस किया, मैंने पहले दिन से बोल रहा हूं, अगर किसी मास को छुआ भी आपने तो करंट लगेगा, उसके अपोजिट डायरेक्शन में inertia couple, I theta dot dot. यहां की कहानी खत्म कर दो। अब मैं देखूं इसमें क्या होगा, अगर लीनियर मास होता तो एम एक्स डॉट डॉट। अब देखो क्या हो रहा है। तो जैसे ही इसको थीटा डिस्प्लेस किया, जैसे ही इसको थीटा डिस्प्लेस किया, यहां देखें, ठीक, थीटा डिस्प्लेस कर दिया, तो ये जो एम जी है ये यहां पहुंच गया, इसके दो कंपोनेंट, ये हो गया एम जी कॉस थीटा और ये वाला कंपोनेंट हो गया M G sine theta component. ठीक है, इतनी बात समझ में आई। तो जो एम जी के कारण ये एम जी साइन थीटा लग रहा है इनटू दैट डिस्टेंस, क्योंकि सी जी है तो ये एल बाय टू होगी, कैपिटल एल बाय टू।
ठीक, तो यहां पर मैंने ले लिया M G sine theta into L by, तो ये कितना हो जाएगा, क्योंकि theta is very small, theta is very small, so sine theta is approximately equals to theta, तो ये हो जाएगा M G theta into L by. ये कहानी भी हो गई पूरी, पुराना ही है ये, जैसा Torque मेथड डिस्कस किया था, बट यहां पर एक और कहानी चालू हो गई, वो हो गई इस स्प्रिंग की। तो जैसे ही मैंने इस रॉड को यहां डिफ्लेक्ट किया, इस स्प्रिंग में लीनियर डिफ्लेक्शन आया, यहां से जैसे इसको किया लीनियर इलोंगेशन आया, ठीक है, जैसे इलोंगेशन आया, मान लो एक्स अमाउंट का इलोंगेशन आया, तो ये अपोजिट डायरेक्शन में क्या करेगा, के एक्स अमाउंट का फोर्स देगा, के एक्स अमाउंट का फोर्स देगा। तो एक और फोर्स मुझे मिला, that is K into X, but क्योंकि Torque मेथड है तो सारे कपल्स का खेल होगा। Inertia couple M G sine theta into L by two, it is also a couple. और इस स्प्रिंग फोर्स की लाइन ऑफ एक्शन क्या है, ये है इसकी line of action, this is the line of action. और लाइन ऑफ एक्शन से पॉइंट ऑफ रोटेशन ए मान लो, लाइन ऑफ एक्शन से पॉइंट ऑफ रोटेशन के बीच की perpendicular distance is A, so K X into, ठीक है, ये क्या हो गया इसमें इनर्शिया कपल। लगा दो अब आपका न्यूटन्स मेथड। तो न्यूटन्स मेथड से, न्यूटन्स मेथड लगाया आपने, क्या हो गया न्यूटन्स मेथड के हिसाब से, I theta double dot plus M G L by two theta plus K X into A is equals to zero. Newton's method में summation of all couples equals to. Now वही सेम प्रॉब्लम, आई कहां का लूं, किस पॉइंट के अबाउट, ए पॉइंट के अबाउट। तो this is I A theta double dot plus M G L by two theta plus आपका के इंटू ए एक्स। अब एक्स देखो तो एक्स के लिए मुझे क्या करना पड़ेगा, इस एक्स के लिए वही angular system equals to linear system upon में divided by perpendicular distance. तो angular system theta, linear system x और परपेंडिकुलर डिस्टेंस इस a और इस लाइन ऑफ एक्शन के बीच में a. So here x equals to a. जब इसमें पुट किया तो मेरी इक्वेशन हो गई I A theta dot dot plus M G L by two theta plus K, इसकी जगह रखा ए थीटा, तो ये हो गया K A square theta equals to, so this is I A theta double dot, यहां से थीटा कॉमन निकाला, M G L by two plus K A square into theta equals to zero. वही बात आ गई, when acceleration term is unity, when acceleration term is unity plus K A square to theta equals to zero. So natural frequency is given by under root of this term. So इस टाइप की प्रॉब्लम्स को हमें ऐसे सॉल्व करना है। अब इसमें क्या कर देगा वो प्रॉब्लम में k की वैल्यू दे देगा, a की वैल्यू दे देगा, इसके साथ यहाँ पर एक टॉर्जनल स्प्रिंग लगा देगा, साथ में एक डैम्पर भी लगा देगा जो नेक्स्ट यूनिट में देखेंगे। तो after the completion of the second unit same problem को मैं फिर से लेकर आऊंगा जिसमें डैम्पर लगा होगा, तब हम इसको पूरी तरीके से जिसमें वैल्यूज देखेंगे, सब कुछ देखेंगे। तो अभी फिलहाल मैं सिर्फ Torque मेथड की एप्लीकेशन देख रहा हूँ कि जब एक रॉड है तब उसको मैंने थीटा से डिफ्लेक्ट किया तो क्या उसमें होने वाला है। Natural frequency comes out to be like this. So this is all about, uh, your torque method and the whole complete unit will be ended here. Thank you.